नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Successmantra by DEEPAK RAI में। दोस्तों, UP जेल वार्डर फायरमैन का देखिए आपका जो एग्जाम है 19 और 20 दिसंबर को है और जीएस के सेक्शन को लेकर देखिए हमारे चैनल की तरफ से आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट अंतिम टाइम जो फाइनल रिवीजन, अंतिम समय का रिवीजन होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जीएस के टॉपिक वाइज लेक्चर वीडियो यहाँ पर प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। और आज मैं देखिए भूगोल का 200 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज़ की पहली सीरीज़ आप लोग के सामने यहाँ पर ला-, ले आया हूँ और जो कि एग्जाम में आपके प्रश्न 100% बनते ही बनते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये टेस्ट आपके लिए कितनी आपने पढ़ाई अभी तक की है, आप भी अपना आकलन करिए और आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है, तो पूरा टेस्ट ज़रूर देखिए। तो दोस्तों पहला प्रश्न है आप सभी के सामने, एक डिग्री देशांतर को पार करने में दो स्थानों के स्थानीय समय के बीच क्या अंतर होता है? और यहाँ पर दोस्तों एक डिग्री देशांतर को पार करने में दो स्थानों के बीच जो स्थानीय समय का अंतर होता है दोस्तों वह होता है आपका 4 मिनट। और यहाँ से भी आपके प्रश्न बनता है कि एक घंटे में कितने डिग्री बनेंगे, तो आपका एक घंटे में अगर एक देशांतर बराबर 4 मिनट है तो एक डिग्री देशांतर तो 15 डिग्री देशांतर बराबर आपके 60 मिनट होंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर एग्जाम में आपके प्रश्न ज्योग्राफी सेक्शन से बहुत ही महत्वपूर्ण बनते हैं। दूसरा प्रश्न देखिए, वे कौन से ग्रह हैं जिनके चार ओर परिक्रमा करने वाले उपग्रह नहीं है, यानी कि ऐसे ग्रह जिनके कोई भी उपग्रह नहीं है। तो हमारे सौर मंडल में दोस्तों बुध और शुक्र ऐसे दो ग्रह हैं जिनके कोई भी उपग्रह नहीं है। ठीक है, यहाँ पर बात करते हैं मंगल का, फेबोस और डिमोस दो उपग्रह हैं। ठीक है, तो जो ऑप्शन यहाँ पर आपका है। और बात करते हैं बुध सबसे छोटा ग्रह है, सूर्य के सबसे निकट ग्रह है, शुक्र को पृथ्वी की जुड़वा बहन भगनी ग्रह भी कहा जाता है, प्रेशर कुकर ग्रह, आ, सबसे गर्म कह सकते हैं चमकता हुआ। तो इस प्रकार से यहाँ पर कई संज्ञा यहाँ पर दी गई है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तीसरा प्रश्न दोस्तों यहाँ पर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड है यहाँ पर, सूर्य तथा पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी कब घटित होती है? तो दोस्तों ये हमारा देखिए, अगर ये सन है, ठीक है, ये सूर्य है और ये पृथ्वी है, इनके बीच जो सबसे न्यूनतम दूरी होती है उसे कहा जाता है उपसौर, और जब ये अधिकतम दूरी पर होते हैं उन्हें कहा जाता है अपसौर। तो सूर्य तथा पृथ्वी के बीच दोस्तों जो न्यूनतम दूरी होती है ये आपकी 3 जनवरी को होती है। कब होती है? 3 जनवरी को होती है। और अपसौर की जो स्थिति बनती है दोस्तों, जब ये ज़्यादा दूर होते हैं, ये आपके 4 जुलाई को। कब भैया? 4 जुलाई को। इस बात को ध्यान में रखेंगे। चौथा प्रश्न है दोस्तों हमारा, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा इंटरनेशनल डेट लाइन कहाँ से होकर गुजरती है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा दिए गए ऑप्शन में ये आपकी गुजरती है 180 डिग्री ग्रीनविच से, ठीक है, जो कि 180 डिग्री जो देशांतर रेखा है ये हमारी क्या है, आपकी अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है? तो दोस्तों पृथ्वी का भगनी ग्रह, जुड़वा ग्रह, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, आ, प्रेशर कुकर ग्रह, ये सब संज्ञा दी गई है शुक्र ग्रह को, ठीक है, और इसका कोई भी उपग्रह नहीं है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट है। छठा प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर देखिए, जब समस्त पृथ्वी पर दो तारीखें जब रात और दिन समान अवधि के होते हैं तो वे क्या कहलाती हैं? तो पृथ्वी पर दोस्तों जब रात और दिन जब समान अवधि पर होते हैं, और ये कब कब होता है? 21 मार्च और 23 सितंबर। कब कब होता है? 21 मार्च और 23 सितंबर को ये घटना घटित होती है और इसे कहा जाता है इक्विनॉक्स। क्या बोला जाता है भाई? जब दिन और रात समान अवधि यानी 12 घंटे के दिन 12 घंटे की रात, तो एक इक्विनॉक्स है और 21 मार्च और 23 सितंबर। सातवां प्रश्न दोस्तों हमारा देखिए, पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति है। जो पृथ्वी है अपनी कक्षा में गति किस डायरेक्शन में यहाँ पर देती है? तो दोस्तों पृथ्वी की अपनी कक्षा में जो गति होती है वह क्या होती है भाई? पश्चिम से पूर्व की ओर। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आठवां प्रश्न देखते हैं, हरा प्रकाश छोड़ने वाला ग्रह कौन सा है? जिसे हरा ग्रह भी कहते हैं भाई। हरा प्रकाश छोड़ने वाला ग्रह कौन सा है आपका? यूरेनस है, ठीक है, जिसको हिंदी में आप क्या बोलते हो? अरुण बोलते हैं, ठीक है, यूरेनस यानी कि अरुण। अगला प्रश्न दोस्तों नौवां प्रश्न है, यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित को आकार के अनुसार घटते क्रम में लगाइए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो आप लोग को आकार को पहले बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा। तो आकार के क्रम में दोस्तों देखते हैं, आप सभी को पता है कि बृहस्पति जो कि सबसे बड़ा ग्रह है और इसके ज़्यादा सबसे ज़्यादा उपग्रह थे, लेकिन अभी रिसेंटली शनि ग्रह के ज़्यादा उपग्रह हो गए, ठीक है। तो पहला नंबर पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बृहस्पति है। इसके बाद बात करते हैं ये शनि आ जाएगा, शनि के बाद आपका यूरेनस है और देन आपका तीसरे नंबर पे क्या है, पृथ्वी है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो आपका ऑप्शन है एक चार दो तीन, ऑप्शन नंबर यहाँ पर। और दोस्तों आकार के अनुसार ग्रहों का जो सही क्रम है बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं बुध। जैसा कि मैंने बताया बुध सबसे छोटा है आपका, तो ये इसके क्रम होते हैं। तो आकार के अनुसार ग्रहों का क्रम, सूर्य से दूरी के अनुसार बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण। तो इस प्रकार से जो चीज़ें होती हैं आप लोग को बिल्कुल यहाँ पर केयरफुली इसको देखना है, यहीं से एग्जाम में आपके प्रश्न बनेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक जल डमरू मध्य अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के सर्वाधिक निकट है दोस्तों, और 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। और जो सबसे नज़दीकी जो जल डमरू मध्य है दोस्तों वह है आपका ऑप्शन नंबर बी, बेरिंग जल डमरू। नेक्स्ट देखते हैं ग्यारहवां प्रश्न है, भारतीय प्रमाणिक समय इंडियन स्टैंडर्ड टाइम एवं ग्रीनविच माध्य समय जीएमटी के मध्य में कितना अंतर पाया जाता है? तो दोस्तों कुल कितने घंटे का है? साढ़े पाँच घंटे का यहाँ पर अंतर पाया जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न देखिए बारहवां है, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन है। दोस्तों अगर आप ग्लोब पर ये देखते हो तो ये बीच में आपकी विषुवत रेखा है, ये कर्क रेखा, ये मकर रेखा है, ये उत, ये आपका नॉर्थ है, ये साउथ है, ये दक्षिणी गोलार्ध है। तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होगा? जब सूर्य क्या होगा आपका लंबवत यहाँ पर चमकेगा मकर रेखा पर, और वह दिन होता है दोस्तों 22 दिसंबर। कब होता है आपका? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर 22 दिसंबर होता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं यहाँ पर तेरहवां, मंगल ग्रह के कितने चंद्रमा हैं, यानी कि मंगल ग्रह के कितने उपग्रह हैं? तो दोस्तों मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, फेबोस और डिमोस, ठीक है, फेबोस और डिमोस। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं, किस ग्रह के एक चंद्रमा का नाम गेनीमेड है? कौन सा ऐसा दोस्तों ग्रह है जिसके उपग्रह का नाम गेनीमेड है? और सही जवाब है दोस्तों बृहस्पति। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, देखिए सोलहवां प्रश्न क्या कह रहा है, खगोलीय लीप वर्ष को किस में मापा जाता है? ठीक है, खगोलीय लीप वर्ष को किस में मापेंगे दोस्तों? तो खगोलीय लीप वर्ष को आपका मापा जाता है प्रकाश वर्ष में। किस में मापेंगे? प्रकाश वर्ष में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट है। सोलहवां प्रश्न देखिए, सूर्य का प्रमुख तत्व क्या होता है? तो दोस्तों सूर्य का जो प्रमुख तत्व है वह क्या है आपका? ऑप्शन नंबर सी हाइड्रोजन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, किस ग्रह को बौना ग्रह ड्वार्फ प्लेनेट कहा जाता है? तो दोस्तों जो बौना ग्रह है वह है आपका प्लूटो, और प्लूटो को सन 2006 में ग्रहों की श्रेणी से क्या कर दिया गया था? बाहर कर दिया गया था, ठीक है। सन भी याद रखिएगा, यहाँ से प्रश्न आपके बनते हैं एग्जाम में। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से ग्रह का रंग नारंगी है और उस पर सफ़ेद धारियाँ हैं? तो कौन सा ग्रह नारंगी है दोस्तों जिस पर सफ़ेद धारियाँ भी होती हैं? क्या वो मंगल है, शनि है, बृहस्पति है, शुक्र है? सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर सी बृहस्पति, और सबसे बड़ा उप ग्रह भी बृहस्पति है। और रिसेंट इसके पास्ट में अगर हम बात करते हैं, बृहस्पति का गेनीमेड उपग्रह है और सर्वाधिक उपग्रह इसी के थे, लेकिन अब लेटेस्ट जो है शनि के सर्वाधिक उपग्रह हो चुके हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं उन्नीसवां, कर्क रेखा निम्नलिखित राज्यों में से किससे होकर नहीं गुजरती? तो दोस्तों कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें अगर हम देखें तो राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये मणिपुर से नहीं गुजरती भाई। ये सभी प्रश्न जितने भी मैं आपको 200 महत्वपूर्ण ज्योग्राफी के प्रश्न दूंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पेपर में पक्का फंसेगा, गारंटी के साथ यहाँ पर मैं कह रहा हूँ। तो वीडियो जितनी भी आएगी सारी वीडियोस देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, और सारी पीडीएफ्स के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है।
और लाइव क्लासेस में मैं आप लोग के लिए लाइव टेस्ट भी यहाँ पर आप लोग को स्टार्ट करूँगा। वीडियो को साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बीसवां प्रश्न देखते हैं, आकाशगंगा का आकार कैसा है? तो दोस्तों जो हमारी आकाशगंगा है इसका अगर हम आकार देखते हैं, द मिल्की वे जो होता है आकाश है, आकाशगंगा है, इसका आकार किस प्रकार का है? तो दोस्तों ये सर्पीला है। किस प्रकार का है? सर्पिल है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर देखते हैं 21। चलिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ब्रह्मांड के अध्ययन को आप क्या कहेंगे? ब्रह्मांड के अध्ययन को क्या कहा जाता है दोस्तों? ब्रह्मांड के अध्ययन को कहा जाता है दोस्तों कॉस्मोलॉजी। तो अध्ययन से शाखाओं से प्रश्न आपके बनेंगे बनेंगे। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं यहाँ पर, अगला प्रश्न है, सूर्य की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? तो दोस्तों ये जो हमारा सन होता है, ठीक है, सूर्य है, और इसकी ऊपरी परत को आप क्या कहोगे? सही जवाब दोस्तों कोरोना या किरीट, ठीक है, कोरोना कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन कौन सा है? तो दोस्तों अभी हमने देखा कि ये ग्लोब पर अगर आप देखोगे तो विषुवत है, मकर है, कर्क है, ये साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है। उत्तरी गोलार्ध की अगर बात करते हैं तो सबसे लंबा दिन कौन सा होगा? जी हाँ, यहाँ पर 21 जून होगा। बहुत बार ये सारे प्रश्न आपके वनडे एग्जाम में और बनते ही बनते हैं। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर चौबीसवां प्रश्न देखिए, चंद्रमा के अध्ययन को क्या कहेंगे भाई? चंद्रमा के अध्ययन को, तो दोस्तों चंद्रमा के अध्ययन को कहा जाता है सेलेनोलॉजी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक उपयोगी जानकारी, Unacademy इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आप घर बैठे यूपी स्टेट के सभी एग्जाम की तैयारी एक ही फीस में आप कर सकते हैं। और मैं Unacademy पर एक वेरीफाइड एजुकेटर भी हूँ, जहाँ पर आप लोग को लाइव क्लासेस, अनलिमिटेड एक्सेस, चाहे जितनी बार आप देखिए वीडियो को, पीडीएफ्स, doubt clearing, mock test सभी चीज़ें होती हैं। वीडियोज़ आप लोग को लाइव है, अगर आप लाइव नहीं देख पाते रिकॉर्डेड अवेलेबल रहेंगे जब तक आपका सब्सक्रिप्शन रहेगा। तो बहुत ही अच्छा यहाँ पर देखिए Unacademy की तरफ से यहाँ पर देखिए आप सभी छात्रों के लिए यहाँ पर कोर्सेज हैं। ये सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, UPPCS से लेकर UP SI, B O, R A R O, लेखपाल, जेल वार्डर, ये सभी आपके लिए चल रहा है, जिसके लिए आप लोग को सिंगल एक्टिवेशन लेना है। एक्टिवेशन कैसे ले सकते हैं इसके बारे में आपको बताएंगे। ये पीसीएस का देखिए बिल्कुल फ्रेश बैच यहाँ पर चल रहा है, ये इंग्लिश मीडियम के लिए है। और आप लोग का जेल वार्डर का देखिए ये दो तारीख से यहाँ पर रिवीजन बैच भी स्टार्ट है, UP SI का फाउंडेशन बैच भी, सभी की तैयारी सिंगल फीस में कर सकते हैं। और सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप लोग को Unacademy का ऐप डाउनलोड करना है, जिसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया है, और मेरी प्रोफाइल पर भी आप वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पर आप सभी छात्रों के लिए हिंदी जीएस के बहुत ही महत्वपूर्ण बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट यहाँ पर चल रहे हैं। इनवाइट कोड में Successmantra का जरूर प्रयोग करेगा, इससे आप क्लासेज एक्सेस कर पाएंगे। और रेफरल कोड Successmantra का प्रयोग करने पर आप लोग को टेन परसेंट का discount मिल जाएगा। तो साल भर की फीस अगर आप देखिए आएंगे सात हज़ार रुपये, जिसमें पीसीएस की भी प्री मेंस इंटरव्यू सभी चीज़ें पूरी गाइडेंस आप लोग को यहाँ पर दी जाएगी, साथ साथ अदर कोर्सेज भी आपको मिल रहे हैं। केवल तिरसठ सौ रुपये साल भर की फीस है। और अगर आप ट्रायल तौर पर लेना चाहते हैं तो वन मंथ या थ्री मंथ का भी ले सकते हैं। उसके बाद फिर आपकी मर्जी, आपको लगता है हमें कंटिन्यू करना है तो आगे कंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन हम सजेस्ट करेंगे आप एक साल का यहाँ पर कम से कम यहाँ पर समय दीजिए, जो आपके लिए बहुत ही यहाँ पर इंपॉर्टेंट होगा। तो सारी जानकारी वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, लिंक है मैंने दिया है अपने प्रोफाइल का। मेरी फ्री क्लासेस बिल्कुल कोई भी वहाँ पर शुल्क नहीं है, एक्सेस कर सकते हैं जीएस और हिंदी के लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न दोस्तों क्वेश्चन नंबर 25, यहाँ पर देखिए एक अंश अक्षांश की दूरी कितने बराबर होती है। अगर हम ग्लोब पर आप देखते हो तो ये नक्शा है आपका, ठीक है, ये आपकी देशांतर रेखाएं होती हैं और ये अक्षांश रेखाएं जो इस खींची गई हैं, तो एक अंश अक्षांश बराबर कितनी दूरी होती है, कितना माना गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो सही जवाब होगा 111 किलोमीटर आपकी यहाँ पर ये इसकी दूरी होती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, छब्बीसवां प्रश्न है, पर्वतों तथा मैदानों के बीच स्थित पठारों को क्या कहते हैं। पर्वत और मैदान के बीच स्थित जो पठार होते हैं दोस्तों उन्हें कहा जाता है पर्वत पदी पदा पठार। आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं 27, रिक्टर मापक से किस का मापन किया जाता है। रिक्टर मापन से क्या मापा जाता है, किसका मापन किया जाता है। तो दोस्तों रिक्टर पैमाने पर आपका क्या मापा जाता है, भूकंप मापा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, अट्ठाईसवां प्रश्न है, अधिकेंद्र शब्द का संबंध किससे भाई। तो अधिकेंद्र मतलब जो क्या, जो भूकंप, ठीक है, एपी सेंटर अधिकेंद्र की बात करते हैं, जहाँ से भूकंप का केंद्र होता है उससे दोस्तों क्या कहते हैं, एपी सेंटर या कह सकते हैं अधिकेंद्र हिंदी में कहा जाता है, एपी सेंटर इंग्लिश में कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है दोस्तों, कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व में सबसे बड़ी है? तो सबसे बड़ा सबसे छोटा यहाँ से पूछा जाता है आपसे प्रश्न। और दोस्तों जो सबसे बड़ी श्रृंखला है विश्व में वह क्या है? एंडीज पर्वत श्रृंखला अगर बात करते हैं जो कि दक्षिण अमेरिका में है, जिसकी कुल अगर कह सकते हैं कि 700 किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है और ये एक वलित पर्वत का उदाहरण है। यहाँ से भी आपके प्रश्न बनते हैं। चलिए आज का आखिरी प्रश्न तीस, तीसवां प्रश्न क्या कह रहा है, पृथ्वी के भूपर्पटी में कौन सा तत्व प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो दोस्तों पृथ्वी के भूपर्पटी में क्या पाया जाता है, एल्युमिनियम पाया जाता है। तो दोस्तों ये टॉप 200 एमसीक्यूज Geography की सीरीज आपकी जारी रहेगी, डेली आपको वीडियो मिलेगा। साथ साथ हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी की बात करते हैं, यूपी स्पेशल साइंस के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिलेंगे। तो सभी की हम टॉपिक वाइज और मिक्सअप क्वेश्चन भी कराएंगे। तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए और किसी क्वेश्चन में कोई आप लोग को लगता है कि यहाँ पर कोई मिस्टेक है नीचे कमेंट करिए, नेक्स्ट वीडियो में इसका सोल्यूशन बताया जाएगा। हमारी पूरी कोशिश रहती है कि आप लोग को 100% एरर फ्री कंटेंट हम यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराएं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी उपयोगी है और आप अपना मूल्यांकन करिए, आप कितने प्रश्न यहाँ पर सही करें। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब करें। हमारा पीडीएफ आपको चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करिए, ठीक है। बिल्कुल फ्री पीडीएफ वहाँ पर हम प्रोवाइड कराते हैं। इसके पहले जितने भी एग्जाम हुए काफ़ी क्वेश्चन हमारे पढ़ाए हुए एग्जाम में मिलते हैं और इस एग्जाम में भी बहुत सारे क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिलेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.